त्रेता युग में वैशाख शुक्ल नवमी को माँ जानकी मिथिला के पुनौरा धाम में अवतरित हुई। चूँकि मिथिला में उन्होंने जन्म लिया, इसलिए मैथिली भी कहलाई। राजा जनक जी की पुत्री होने के कारण उन्हें जानकी कहा गया। हल के अगले भाग को सीता कहते हैं। राजा जनक के हलेष्टि यज्ञ के उपरांत प्रकट हुई, अतः सीता कहलाई। राजा जनक को विदेह अर्थात बिना देह का कहा गया और इस प्रकार उनकी पुत्री जानकी जी को वैदेही नाम मिला। जानकी, सीता, मैथिली और वैदेही सहित और भी कई नाम है जनक दुलारी किशोरी जी के, जिनमें सिया भी प्रमुख है। मिथिला नरेश राजा जनक संभवतः पहले और अकेले राजा रहे जिन्होंने पुत्री प्राप्ति की कामना की। मिथिला में एक बार भीषण अकाल पड़ा। ऋषि मुनियों ने राजा जनक को हलेष्टि नामक यज्ञ करने की सलाह दी, जिसमें यज्ञ की पूर्णाहुति के बाद राजा को स्वयं हल चलाना था। यज्ञ संपन्न हुआ, राजा हल चलाने लगे। हल का अगला भाग भूमि के अंदर किसी कठोर वस्तु से टकराया। वह एक कलश जैसा कुछ था। कहा जाता है कि उस कलश में एक दिव्य नवजात कन्या थी। राजा जनक के हल चलाने से वर्षा होने लगी और पुत्री प्राप्ति की कामना भी पूर्ण हुई। उन्होंने ही पूरी दुनिया सीता के नाम से पूजती है। भूमि से उत्पन्न हुई तो भूमिजा भी कहलाई। सीता जी लक्ष्मी जी का अवतार थी, विदुषी तो थी ही, शक्ति की स्वाभिमान स्वामिनी भी थी। जानकी के बल का प्रसंग बहुत ही रोचक है। भगवान परशुराम जी तप हेतु हिमालय जाने से पूर्व शिव जी की धनुष पिनाका को राजा जनक को सौंप गए थे। वह धनुष जनक जी के पूजा गृह में सम्मान पूर्वक सुरक्षित रखा हुआ था। जानकी गौरी की भक्त थी। प्रतिदिन गाय के गोबर से पूजा गृह में भगवती का चौरा, लीपन, पुष्प आदि लाकर माता गौरी की पूजा उनकी दिनचर्या का हिस्सा था। माता सीता नित्य प्रति उस धनुष को उठाकर दाएं बाएं रखकर उस स्थान को लीप कर साफ करती थी। यह उनके लिए एक सामान्य प्रक्रिया थी। एक दिन राजा जनक ने यह देख लिया। उनके आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा। अचंभित हो गए कि इतनी भारी धनुष जिसे हजारों व्यक्ति के खींचने पर ही एक स्थान से दूसरे स्थान पर किया जा सकता था, को सीता सहजता से उठा लेती है। उसी समय राजा जनक ने प्रण लिया कि सीता का विवाह उसी से कराएंगे जो उस धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ा सके। जब किशोरी जी विवाह योग्य हुई तो शिव धनुष पर प्रत्यंचा की शर्त के साथ सीता स्वयंवर की घोषणा कर दी गई। स्वयंवर में आए राजा धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ाना तो दूर, टस से मस भी नहीं कर सके।
राजा जनक चिंतित हो उठे। उन्हें लगा कि उन्होंने न जाने कैसी शर्त रख दी। क्या उनकी बेटी अविवाहित ही रहेगी? उन्हीं दिनों राम गुरु विश्वामित्र के साथ जनकपुर आए थे। विश्वामित्र ने चिंतामग्न राजा जनक को सांत्वना दी और राम को संकेत किया। अगले ही पल राम ने उस धनुष को उठाकर प्रत्यंचा चढ़ाना शुरू किया, लेकिन धनुष टूट गया। इस प्रकार राम सिया का विवाह संपन्न हुआ। राम के मर्यादा पुरुषोत्तम होने के पीछे मिथिला में एक रोचक कथा प्रचलित है। कहते हैं कि राम और सीता विवाह के बाद विदाई के समय सीता पालकी में बैठ नहीं रही थी। मिथिला में हजारों स्त्रियां उदास और रुआसी थी। भगवान राम को जब पता लगा तो उत्सुकतावश डोली में नहीं बैठने का कारण जानना चाहा। सीता जी ने राम जी से कहा, जब तक आप मुझे वचन नहीं देते तब तक मैं डोली में नहीं बैठूंगी। श्री राम ने कहा, ठीक है, मैं वचन देता हूँ, परंतु सीते बात क्या है? सीता जी ने राम से कहा, भगवान आप वीर योद्धा सुंदर राजकुमार हैं। राह चलते हुए अनायास ही मिथिला आए। धनुष तोड़कर मेरे पिता द्वारा रखी शर्त को जीते और मुझसे विवाह कर लिया। आपके कुल में बहुविवाह की परंपरा है। आपके पिताजी ने भी तीन विवाह किया है। क्या पता राह चलते किसी और राज्य में वीरता की कोई और शर्त की स्थिति में आप और भी विवाह कर लें। अतः आप मुझे वचन दीजिए कि आप दूसरा विवाह नहीं करेंगे। राम ने उसी समय आजन्म एक पत्नी व्रत धारण करने का वचन दिया और प्रण लिया कि दूसरा विवाह नहीं करेंगे। इसी कारण राम मर्यादा पुरुषोत्तम कहलाए।